सबी किसानवीरों को राम राम सत्ष्रिकाल नमश्कार किसान भाईयो जो हमारी आज की वीडियो है ना सबसे पहली बात हो ये वीडियो बनाएंगे हम हिंदी में बैसे जो mostly वीडियो आती है हमारे चैनल में पंजाबी में आती है पंजाबी लेकिन कई किसान वीरा जो इस चैनल को देखते हैं प्यार करते हैं चैनल को अपना प्यार देते हैं चैनल को ठीक है वो पंजाब से बार के हैं कोई जूपी साइड से है कोई बिहार कोई उनको पंजाबी नहीं समझाती यहां कम समझाती है तो उनकी डिमांड आती है कि भाई हिंदी में भी वीडियो बनाये करें तो आज वाली वीडियो है न जो श्पेशल पंजाब आले तो समझी लेंगे लेकिन पंजाब के जो आउट ओफ पंजाब है उनके लिए वीडियो है हिंदी में ते यह वीडियो दिखाएंगे इसमें जो मोडल दिखाएंगे ना उसकी जानकारी देंगे किसान भाई आपको ठीका तो वीडियो बढ़िया लगे पसांद आए वीडियो को लाइक शेर कर देना और चैनल को सस्क्राइब कर लेना अगर पहली बार आए हो चैनल प पंप 57 HP में टेक्टर आता था लेकिन जैसे ही गोर्मेंट ने किया भी जो 50 HP के उपर वाले टेक्टर है वो CRDA इंजिन के साथ आएंगे तो सभी कंपनियों ने जो आपने मोडल थे ना कोई 55 HP को 57 HP उनकी थोड़ी पावर वगारा कम करके ना HP कम करके टोर के ज्यादा करके तो उनको 50 HP में पास करा लिया वैसे ही यह टेक्टर है किसान वीरो इसकी पावर वैसे 50 HP से ज्यादा कंपनी कहती है अभी अभी जो बताया मुझे जैसी वालों ने लेकिन जो ओना आर्सी आएगी आर्सी के उपर वह 49.9 कुश्य ऐसे 50 मिनिंग 50 HP से कम ही आएगी इसकी पा करी देनिया जो पहले मोडल आता था 57 HP आला अर्जुन इन पंप वो कसान वाई हो गया बंद डिसकंटीनू हो गया ठीक है जी उसकी जगा अगर आपको अर्जुन लेना तो आप 57 HP आला CRDI इंजिन के साथ ले सकते हो वह CRDI इंजिन कर दिया कंपनी ने ना 57 HP आला अर्जुन इसी शो में मिल जाएगा वह आपको CRDI इंजिन 57 HP में लेकिन एक नोबो भी आता है 57 HP 60 HP में वह भी मिल जाएगा आपको CRDI इंजिन दोनों ठीक है तो अगर आपको 305 ही लेना अर्जुन लेना है इन लाइन पंप में तो वही मोडल ये कंपनी ने निकाला उन किसानों के लि शहरता तरी कम ज्यादा कर सकते हो फ्रंट पे जो उसकी लाइट है Wram हम यह लोगी चेह हो टेना ज पहलोगों के साथ है वह सबक्रणों में आपको जोदाब ही और इसकी एपइफटी इंजिर की जो सेफि के सबस्क्राय वह कता है, है इसकी जो PTUHP यह वह 44.3, 44.3 PTUHP यह और जो SFC specific fuel consumption वह 259 है, 259 है ठीक है जी, और इसकी यह भी चेंज कर दी है, पहले वह संगल से आते थे, अब जे कर दी है, यह वाला ठीक है जो, स्पोटे है ना, लिंक को, इसकी जो lift capacity है ना, वो 1600 के जी है, 16 क्वांटल ठीक है जी, तो इधर देखो किसान भाईयो, इस नोवो है से सो पांच है, से सो पच्पन डी आई, 4x4 CR-DI इंजन, ठीक है जी, यही जानकारी किसान भाईयों आपको देनी थी, ति अगर किसी किसान भाईयों से सो पांच अरजुन चाहिए, इन लाइन पंप में, तो वो अभी भी मिल जाएगा, यह मत सोचना, आपकी कमपनी ने CR-DI टेक्टर आने के बाद, जो अरजुन से सो पांच डी आई, इन लाइन पंप बाला वो बंद कर दिया, बंद जिरूर किया था, उसको CR-DI कर दिया, लेकिन फिर उस मोडल को देखो, RC पे 50 HP करके, साथ में MS लगा के, इन लाइन पंप में, फिर कमपनी ने उतार दिया, मार्केट में, ठीका, तो यह मिल जाएगा, ट्रेक्टर, यह जो ट्रेक्टर खड़े हैं, दिस्टिक गुर्दासपूर, स्टेट पंजाब, में खड़े हैं, महिंदरा की जन्सी है, ठीका जी, वहां खड़े हैं, लेकिन अगर आपको जे मोडल लेने, तो आपका जो डीलर है न, नीरेस्ट, आपके एरिये में, आप उससे पता कर सकते हैं, वह भी आपको मंगबा देगा, ओर्डर पे भी मिल जाते हैं, ये मोडल, इल्नाइन पंप वाले, ठीका जी? बाकी अगर पांसो पचपन लेना, वह भी ले लो, लेकिन मेन जानकारी इसकी सी, पांसो पचपन तो सभी को पता भी आ रहा है, लेकिन ये वाले जो मोडलाई हैं, ना, MSS A105D, इल्नाइन पंप, इंट्रेक्टरों का बहुत कम किसानों को पता भी कि ये फिर से लौचों के ये इल्नाइन पंप में, ठीक है जी? ता आशा करता हूँ कि वीडियो बढ़िया लगी होगी, वीडियो को लाइक, शेर, चैनल को सब्सक्राइब करना, फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में, नई जानकारी के साथ, और उपर से मीटर वगरा भी दिखा देता हूँ आपको इसका, ये देख लो उपर, मीटर, वो ही पुराना मीटर है, पुराना जो पहले चला रहा मिनिंग, बहुत ही बढ़िया, डीश्टल मीटर हा पुरा, ठीक है जी, कर लो जाको, वो भी होई है, तो ठीक है किसान वीरो फिर, मिलते हैं किसी नई वीडियो में,